खुबेर और रावन एकी परिवार से दो विपरित दिशाये भारत की पौराने कथाओं में कई ऐसे कहानिया छुपी है जो हमें सोचने पर मजबूर कर देती है क्या आपने कभी सोचा है कि धन के देवता कुबेर और लंका के महाशक्तिशाली राजा रावन एकी परिवार से थे हाँ ये सच है कुबेर और रावन भाई थे आज हम जानेंगे कि कैसे रावन ने अपने ही भाई से लंका चीन ली और इतिहास के पन्नों में अपने नाम को अमर कर दिया कुबेर और रावन दोनों महरशी विश्रवा के पुत्र थे विश्रवा स्वयम रिशी पुलस्तिया के पुत्र थे यह पुलस्तिया ब्रह्मा के मानास पुत्र माने जाते हैं कुबेर विश्रवा और उनकी पहली पत्नी इलाका पुत्र था जबकि रावन विश्रवा और उनकी दूसरी पत्नी कैकसी के पुत्र थे कुबेर को देवताओं का खजानची माना जाता है और उन्हें अलोकिक धन का स्वामी कहा गया है वह अपनी दानशीलता और सादगी के लिए प्रसिद्ध थे उन्हें यक्षराज का भी खिताब मिला उन्होंने लंका में अपनी राजधानी बनाई थी जो सोने की नगरी के रूप में प्रसिद्ध थी वही दूसरी ओर रावन उनकी माता कैकसी के स्वभाव और असुरों की शक्ती से प्रभावित था रावन बच्पन से ही एक शक्तिशाली और मात्वकांशी व्यक्ती था उसने ब्रह्मा से अमर्ता और अपार शक्तिया प्राप्त करने के लिए कठूर तपस्या की उसकी इसी शक्ति और मात्वकांशा ने उसे अपने ही भाई कुबेर के विरुद्ध खड़ा कर दिया कहानी के अनुसार जब रावन ने अपनी शक्तियों का पूरी तरह एहसास किया तो उसने अपने भाई कुबेर से लंका को छीनने का फैसला किया उसने युद्ध के बिना ही लंका पर अधिकार कर लिया और कुबेर को वहां से बाहर निकाल दिया कुबेर ने इस अपमान को सहा लेकिन रावन को कभी शमा नहीं किया रावन ने लंका पर राज किया और उसने अपनी शक्तियों और धन से और भी अधिक समृद्ध बनाया लेकिन उसका लालच और कुरूरता ही अंतह उसकी विराश का कारण बने कुबेर और रावन की कहानी हमें यह सिकाती है कि एक ही परिवार के सद्यस्य भी अलग-अलग रास्ते चुन सकते हैं जहा एक ने धन और शांती को जुना वही दूसरे ने शक्ति और अंकार को अपना मार्क बनाया और अंत में सत्य और धर्म की ही विजय होती है यह कहानी आपको महारशी वालमिकी के रामायन और पद्वपुरान जैसे गरंतों से मिलती है इसके अलावा आप अन्य पुरानों में भी इस विशय का उलेक पा सकते हैं इन कहानियों के माध्यम से भारतिय पुरानिक गताए हमें जीवन के अनेक महतुपूर्न संदेश देती है जुड़े रहिए हमारे साथ और जानिये ऐसे ही और रोचक तत्यों के बारे में अगर आपको यह विडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकोन दबाना न भूले धन्यवाद